सो, दोस्तों ये है एक modified Splendor classic pro bike जिसको यहाँ पे एक CafeRacer के स्टाइल में कस्टमाइज़ किया है। इस वीडियो में मैं आप सभी को इसी बाइक के बारे में सारी जानकारी दूंगा, क्या-क्या चेंजेस किए गए हैं, तो आप लोग प्लीज़ इस वीडियो को ध्यान से सुनिएगा। इस वीडियो में इसका एक छोटा सा Exhaust साउंड भी है जो कि बहुत कमाल का है, आप लोग प्लीज़ उसको सुन के ज़रूर जाएगा, जो कि आपको वीडियो के बीच में सुनने मिल जाएगा। सो आप लोग ज़रा सा भी इस वीडियो को स्किप मत करिएगा। अगर मैं बात करूँ इस बाइक के बारे में, तो इस बाइक को मॉडिफाई किया है जयंती सोलंकी एंड Anurag Sancha, जो कि Mount abu में बेस्ड हैं। उन्होंने मुझे ये वीडियो शेयर किया और ये हमारे चैनल के सब्सक्राइबर हैं। उन्होंने ये अपनी खुद की बाइक बनाई है जो कि आप सभी लोग आज इस वीडियो में देख रहे हैं। तो जैसा कि आपने बहुत सारे मॉडिफिकेशन देखे होंगे Hero Honda Splendor के ऊपर, ये भी उनमें से एक बहुत ब्यूटीफुल मॉडिफिकेशन है जो कि आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं। अगर मैं बात करूँ इस बाइक के चेंजेस के बारे में, तो इस बाइक में बहुत सारे चेंजेस किए गए हैं। जैसे इसका आप लोग टायर देखिए, स्पेशली इसका फ्रंट लुक देखिए, जो इसका हैंडल बार का डिज़ाइन है, बहुत सारे यहाँ पे अपग्रेड किए हैं आप लोग को जो इस वीडियो में सुनने मिल जाएगा। सो, अगर मैं शुरुआत करूँ इस बाइक के ओवरऑल डिज़ाइन के बारे में, तो जैसे मैंने आपको पहले बताया, ये एक CafeRacer स्टाइल की कस्टमाइजेशन की गई है। यहाँ पे जो फ्यूल टैंक है वो यहाँ पे बिल्कुल स्टॉक फ्यूल टैंक रखा गया है। फ्यूल टैंक इसमें चेंजेस बिल्कुल भी नहीं किया गया है। जैसे मैंने आपको बहुत सारे वीडियोस में बताया कि जो splendor का जो फ्यूल टैंक होता है ना, वो लगभग लगभग CafeRacer के लिए परफेक्ट होता है, क्योंकि इसका जो बेस होता है बिल्कुल स्ट्रेट होता है और जो आपके पीछे के फ्रेम के के साथ बहुत अच्छे से ये लग जाता है। तो यहाँ पे जो फ्यूल टैंक है वो अभी भी स्टॉक है, Hero Honda Splendor classic pro का ही यहाँ पे फ्यूल टैंक रखा गया है। उसके अलावा यहाँ पे जो रिम्स आप लोग देख रहे हैं, दोनों ही रिम्स यहाँ पे अपग्रेड किए। जैसे फ्रंट रिम तो यहाँ पे स्टॉक है, जो आपकी splendor क्लासिक प्रो का रिम है वही रखा गया है, और जो फ्रंट सेगमेंट का टायर है वो नाइन्टी नाइन्टी सेगमेंट का टायर है। यहाँ पे जो और जो पीछे का जो रिम है वो यहाँ पे रॉयल एनफील्ड क्लासिक 350 का रिम का यूज़ किया गया है। और इतना आसानी से तो लगेगा नहीं, क्योंकि क्लासिक splendor क्लासिक प्रो का आपको ड्रम को फिट करना है इसके अंदर। तो इन्होंने क्या किया, जो रॉयल एनफील्ड का कॉन्टिनेंटल जीटी था उसके अंदर आपका जो splendor का ड्रम पूरा तरह से फिट किया गया। उसके बाद ही आप पीछे का पहिया को आप लोग देख सकते हैं, इसका जो पूरा तरह से फिटमेंट किस ढंग से किया गया है। तो पीछे का जो रिम है वो यहाँ पे क्लासिक 350 का लिया गया है और और पीछे का जो टायर है वो भी यहाँ पे 120 mm का टायर है, काफ़ी ब्रॉड टायर है। और दोनों ही यहाँ पे रेलको ब्लास्टर के टायर का यूज़ किया गया है। रेलको ब्लास्टर के टायर काफ़ी पॉपुलर होते हैं और यूजुअली आप सब ने बहुत सारे मॉडिफिकेशन देखेंगे आजकल, मतलब हर एक मॉडिफिकेशन में आपको रेलको के टायर ही देखने मिलेंगे, जो कि काफ़ी अमेजिंग लगता है देखने में भी और काफ़ी एक बोल्ड लुक आपकी बाइक को देता है। तो जो आप लोग यहाँ पे क्लियर देख सकते हैं, पीछे का जो वन ट्वेंटी एम का टायर है और फ्रंट का यहाँ पे टायर आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे जो Headlight लगाई गई ये ट्रैक्टर की Headlight है और काफ़ी विंटेज स्टाइल के लिए नीचे एक नॉब दिया जाता है। नॉब अगर आप स्टार्ट करेंगे तभी आपकी Headlight स्टार्ट होगी। और काफ़ी सारे लोग कंफ्यूज होते हैं कि यार Headlight कहाँ से लूँ, क्योंकि ऑनलाइन में मिल जाता है और कभी-कभी नहीं मिलता है। तो आप लोग के लिए बेस्ट एडवाइस रहेगा, आप लूना की Headlight यूज़ कर सकते हैं, जो टीवीएस की लूना आती है, या तो ट्रैक्टर की आप लोग हेडलैम्प यूज़ कर सकते हैं। इस बाइक का जो सस्पेंशन सेटअप वो अभी भी यहाँ पे स्टॉक रखा गया है। पीछे का सस्पेंशन आप लोग देख सकते हो, जो splendor क्लासिक प्रो का ही सस्पेंशन सेटअप है।
और जो फ्रंट सस्पेंशन है वो भी आपकी splendor का ही सस्पेंशन यहाँ पे यूज़ किया गया है। तो आप लोग देख सकते हैं सस्पेंशन यहाँ पे स्टॉक रहा है, लेकिन पीछे का जो ओवरऑल रिम्स है कम्प्लीटली यहाँ पे चेंज किया गया है। इस बाइक का और एक साइड से अगर आप लोग लुक देखें तो देखने में बहुत खूबसूरत लगती है, स्पेशली जो इसका इंजन वाला नीचे का पोर्शन है। जैसे कि पता है splendor का इंजन काफ़ी छोटा होता है, लेकिन यहाँ पे इन्होंने जो कम्प्लीटली ब्लैकआउट कर दिया है और जो पीछे का जो टायर है काफ़ी थिक रखा है और थोड़ा सा एक्सटेंड एक्सटेंडेड लग रहा है, क्योंकि वन ट्वेंटी एम का टायर है तो थोड़ा सा बाहर निकले हुए दिख रहा है, थोड़ा सा ब्रॉड दिख रहा है और छोटी सी इन्होंने सीट बनाई जिसके कारण बाइक थोड़ी यहाँ पे लंबी दिख रही है। तो आप लोग इमेजिन करिए अगर आप इस बाइक को रोड में चलाएंगे तो कितना अमेजिंग एक्सपीरियंस यहाँ पे आपको मिलेगा। तो यहाँ पे जो पीछे का फ्रेम है वो यहाँ पे इन्होंने कंप्लीटली रीडिज़ाइन किया, मतलब पाइप वगैरह का यूज़ करके बेंड करके बिल्कुल स्ट्रेट यहाँ पे इन्होंने डिज़ाइन किया है, जो कि आप लोग भी साइड प्रोफाइल से देख सकते हैं। यहाँ पे इन्होंने जो साइड पैनल वाला है, साइड पैनल को बिल्कुल एम्प्टी रखा है। काफ़ी सारे लोग यहाँ पे साइड पैनल लगाते हैं, जैसे कि देख पा रहे हैं वहाँ पे इसकी पूरी जो सर्किटरी वगैरह इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट वगैरह का पूरा सिस्टम वहाँ पे आपको देखने बिल्कुल क्लियरली यहाँ पे मिल रहा होगा। अगर मैं बात करूं इसके आफ्टर मार्केट एसेसरीज, तो इस बाइक में काफ़ी सारे आफ्टर मार्केट एसेसरीज, जैसे इसके आप लोग हैंडल बार देखिए, ये मॉक्सी कंपनी का हैंडल बार है और इसको आप बहुत तरीके से एडजस्ट कर सकते हैं। अगर आपको क्लिप ऑन स्टाइल में रखना है तो क्लिप ऑन में कर सकते हैं, या तो अगर क्रूजर स्टाइल या बिल्कुल एक कंफर्टेबल पोजीशन में रखना है तो उस स्टाइल से भी आप लोग यहाँ पे रख सकते हैं। पीछे का सीट कंप्लीटली हैंडमेड है और बिल्कुल रीडिज़ाइन यहाँ पे किया गया है। मतलब देख सकते हैं किस तरह से स्ट्रिप्स वगैरह दिए हुए हैं और किस तरह से इन्होंने साइड में नंबर प्लेट होल्डर भी लगाया है और यहाँ पे इसका नंबर प्लेट लगेगा तो पीछे में काफ़ी अच्छा लुक आता है। और का, काफ़ी सारे लोग ऊपर के फ्रेम के जस्ट नीचे लगाते हैं, पर इन्होंने साइड में ही यहाँ पे नंबर प्लेट होल्डर का यहाँ पे यूज़ किया गया। पीछे का आप लोग ब्रेकिंग सिस्टम देख सकते हैं, यहाँ पे कोई भी डिस्क ब्रेक सेटअप वगैरह नहीं है, सब कुछ यहाँ पे स्टॉक्स का जो ब्रेकिंग सिस्टम है वही यहाँ पे रखा गया। इस बाइक का आप लोग ध्यान से देखिए इसका फ्यूल टैंक किस तरह से एडजस्ट हुआ है, बिल्कुल स्टॉक फ्यूल टैंक है, यहाँ पे फ्यूल टैंक कोई भी बदलाव नहीं किया गया है। उसके बाद यहाँ पे आप लोग देखिए ऊपर में आपको एक स्प्रिंग दिख रहा होगा, ये हेडलाइट के जस्ट बगल में। सो ये जो होंडा यूनिकॉर्न का सस्पेंशन है उसका आउटर रिंग का यूज़ यहाँ पे किया और मतलब फ्रंट का लुक काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे बोल्ड आ रहा है, स्पेशली टायर्स के चलते, इन इस हेडलाइट के चलते। और ये जो मॉक्सी कंपनी का जो हैंडल बार है ये भी काफ़ी अमेजिंग है, क्योंकि आप लोग देख सकते हैं ये फुल्ली एडजस्टेबल है। अभी आपको इन्होंने क्लिप ऑन जैसे स्टाइल में किया, अगर आपको नहीं पसंद है तो आप लोग इसको एडजस्ट करके ऊपर में कर सकते हैं, तो आपको आप लोग कंफर्टेबल मिल जाएगा और आप, आप अपने अकॉर्डिंग इसको काफ़ी तरीके से यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। यहाँ पे स्पीडोमीटर कंसोल भी देखिए, ये भी एक आफ्टर मार्केट स्पीडोमीटर कंसोल जो एक क्लासिक लुक दे रहा है इस बाइक को। और किस तरह से देख सकते हैं पूरा ओवरऑल इसका डिज़ाइन है, किस तरह से आप उसका एडजस्टमेंट यहाँ पे कर सकते हैं। और यहाँ पे सी बी आर वन फिफ्टी का जो स्विच वगैरह है सब कुछ उसी बाइक का यहाँ पे यूज़ किया गया, तो काफ़ी अमेजिंग लग रहा है ये। इस तरह का मैंने हैंडल बार फर्स्ट टाइम देखा है और उम्मीद करता हूँ आप सभी लोगों ने भी इसको पहली बार देखा होगा। तो अभी रहा इसका Exhaust साउंड।
सो, दोस्तों अभी आप सभी लोग ने इसका Exhaust साउंड देखा, कैसा लगा आप सभी लोग को प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइए, क्योंकि इसका एक आफ्टर मार्केट Exhaust है जो कि आप लोग Amazon वगैरह से परचेस कर सकते हैं, या तो लोकल मार्केट में भी जाएंगे तो आपको इस तरह के Exhaust बहुत आसानी तरीके से मिल जाएंगे, तो आप लोग उस उस तरह का इस्तेमाल कर सकते हैं। हालांकि मैं आपको एक पॉइंट यहाँ पे डेफिनेटली क्लियरली करूँगा कि जितनी भी मॉडिफाइड बाइक होती है सारे के सारे रोड लीगल नहीं होती है, तो मैं आप सभी को रिकमेंड भी नहीं करूँगा कि आप इसको ओपन रोड्स में चलाएँ। अगर आपको इसको यूज़ करना है चलाना तो आप अपने क्लोज एरिया में चलाएँ जहाँ पर ज़्यादा पब्लिक नहीं हो, क्योंकि इसके काफ़ी सारे साउंड की प्रॉब्लम होती है। तो ये बात का आपको ध्यान रखना है कि जितनी भी बाइक्स है रोड लीगल नहीं होती है, अगर आप लोग उसको उसको मेन रोड हाईवे वगैरह में चलाएंगे तो आपको डेफिनेटली पुलिस से यहाँ पे परेशानी देखने मिलेगा। हालांकि यहाँ पे क्रिएटिविटी देखिए, एक splendor को भी अगर आप एक अच्छे तरीके से कस्टमाइजेशन कराना चाहेंगे तो आपको बहुत अमेजिंग यहाँ पे वर्क देखने मिलेगा, जो कि आप सभी लोग इस वीडियो में देख पा रहे हैं। तो जो इस बाइक के मॉडिफायर है, जो जो इस बाइक को मॉडिफाई किया है, अगर आपको same to same bike modify कराएं तो मैंने उनका कॉन्टैक्ट डिटेल्स अपने डिस्क्रिप्शन में दिया है। वो Mount abu Rajasthan में बेस्ड है, उनका कॉन्टैक्ट डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप लोग डेफिनेटली उनसे कॉन्टैक्ट करके अपनी बाइक को यहाँ पे कस्टमाइज़ करा सकते हैं। और आप सभी लोग प्लीज़ अगर ये वीडियो किसी भी वजह से आप सभी को पसंद आया हो ना, तो यार वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, और हो सके दूसरे लोग से आप लोग शेयर भी ज़रूर करिए इस वीडियो को, जितना हो सके उतना ज़्यादा आप लोग शेयर करिए। और प्लीज़ आप सभी लोग ना अपना राय एंड फीडबैक देना मत भूलिएगा कि आप सभी को ये modified Splendor classic pro bike as a CafeRacer के स्टाइल में कैसा लगा। आपका फीडबैक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और प्लीज़ देना मत भूलिएगा। और हो चले तो हो सके तो मेरे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, क्योंकि मैं अपने चैनल में आप सभी को इसी तरह बाइक मॉडिफिकेशन के ऊपर काफ़ी सारे मैं वीडियोस दिखाते रहता हूँ। और मैंने एक बहुत एक छोटी सी प्लेलिस्ट भी बनाई जो स्पेशली है modified splendor के ऊपर, जो कि आपको आई बटन में मिल जाएगा, या तो डिस्क्रिप्शन में मैंने उसका लिंक दिया है, आप लोग उसको भी चेकआउट करिएगा। सो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। Thanks for watching, enjoy.